संसार का अंत, सतावट का चरम, रण क्षेत्र में योद्धाओं, यीशु मसीहा आ रहा है। क्या आप तैयार हैं? अंतिम समय के लिए तैयार हो जाओ हो जाओ।
A special welcome to all Angel TV viewers who are watching this program.
सारे Angel TV के दर्शकों जो इस कार्यक्रम देख रहे हैं, आप सबके लिए खास स्वागतम।
This program is called Prepare to Meet the End Times.
ये कार्यक्रम अंतिम समय के लिए तैयार कार्यक्रम है।
Its purpose is to make us aware and to prepare for the end times.
इसके उद्देश्य यह है कि अंतिम समय के बारे में जानकारी दें और आपको तैयार करें।
In the previous message, we were talking about encouragement and direction from God.
पिछले सत्र में हम परमेश्वर की प्रोत्साहन और मार्गदर्शन के शीर्षक के विषय में देख रहे थे।
God is encouraging us all to fight and to be strong.
परमेश्वर हम सबको प्रोत्साहन कर रहे हैं ताकि हम लड़ें और मजबूत बने रहें।
But many are still sleeping and should be awake.
और हम में से बहुत लोग अब भी सो रहे हैं जबकि हमें जागते रहना चाहिए।
Many still choose insignificant things rather than the things of God.
बहुत सारे लोग अनावश्यक चीज़ों को ही चुनते हैं जबकि परमेश्वर के कार्य को।
God is wooing us to seek Him with intensity and with a broken and teachable spirit.
टूटे हुए हृदय से और शिक्षा पाने वाले हृदय के समान परमेश्वर को और घनिष्ठ तरीके से ढूंढे करके हमें वो प्रेरणा दे रहे हैं।
God is not asking us for help, but for our consecration and conversation with Him.
परमेश्वर हमसे कोई मदद नहीं मांग रहा है, मगर चाहते हैं कि हम उसके लिए अलग हो जाएं और उससे हम वार्तालाप करें।
God is searching for vessels through which He can flow.
परमेश्वर उन पात्रों के खोज में हैं जिससे कि वो बहने पाएं।
Do you want to be part of this?
क्या आप इसके भाग होना चाहते हैं?
He wants to use your heart to show love to the unloved ones.
परमेश्वर आपके हृदय को इस्तेमाल करना चाहते हैं, उनसे प्रेम करने पाएं जिनके लिए कोई प्रेम है नहीं।
He wants to use your lips to honor His name.
वो आपके होठों के इस्तेमाल करना चाहते हैं कि आप उनकी महिमा करने पाएं, आदर करने पाएं।
God is saying, rise up and be strong.
इसीलिए परमेश्वर कहता है, जाग उठो, आप मजबूत बनो।
The battle is displayed before us,
युद्ध हमारे सामने प्रस्तुत किया गया है
and the enemy takes no rest.
और शत्रु कोई विश्राम नहीं कर रहा है।
Whenever the enemy sees a point of weakness in us,
जब कभी शत्रु हमारे जीवन में किसी प्रकार की कमजोरी को देखता है
then our victory is small.
और तब हमारी जीत छोटा हो जाता है।
God is our strength and our only sure defense.
परमेश्वर हमारा बल है और वो निश्चय हमारे सुरक्षा का स्थान है।
See that we walk in the Spirit. Only then the victory is ensured.
ध्यान रखें कि आप आत्मा में चलें, तब ही आपके लिए जय निश्चय है।
God is giving us directions where to go.
परमेश्वर हमें मार्गदर्शन कर रहे हैं कि हमें जिस दिशा में जाना है।
The Lord is saying, compare not your work with others.
परमेश्वर कह रहे हैं, अपने कार्यों को दूसरे के साथ तुलना ना करें।
For if you do, you judge falsely and unwisely.
अगर ऐसे करते हैं तो आप मूर्खता से आप अपने आप के आलंकन करते हैं, न्याय करते हैं।
Falsely because you don't see the whole situation, and unwisely because you judge each man individually.
आप झूठे तरीके से इसलिए करते हैं क्योंकि जो है आप समझ नहीं पाते हैं कि उसकी कार्य क्यों हो रहा है, और मूर्खता इसलिए है क्योंकि आप जो है दूसरों के साथ कम जो है तुलना करते हैं।
God is saying, judge your own heart and examine your own way.
परमेश्वर कहते हैं कि हम अपने आप के हृदय को जांचें और अपने रास्तों को टटोलें,
Condemn not others for their imperfection,
दूसरों की कमियों के वजह से उनको दंड ना दें,
but cry unto me that I may forgive your own iniquity and take away your sins.
बल्कि मेरी ओर तुम पुकारो ताकि मैं तुम्हारे पापों को दूर कर सकूं और तेरे पापों से क्षमा पा सके।
Make straight paths and let God prepare a highway of holiness and a path of peace for you.
अपने मार्गों को सीधा करें जिससे कि परमेश्वर पवित्रता की राजमार्ग को तैयार कर सके और शांति की राह आप में होने पाए।
I want to encourage everyone here to do a Bible study on the life of King David in the Bible.
और मैं आपको हर एक को प्रोत्साहित करना चाहता हूं, राजा दाऊद के जीवन के विषय पर एक बाइबल अध्ययन करें।
Let's turn to the book of Psalms, chapter 16, and read verse 11.
आए भजन संहिता 16 अध्याय 10वें पद में देखेंगे, अंग्रेजी में 11 है।
David says, You will show me the path of life. In your presence is fullness of joy. At your right hand are pleasures forevermore.
तू मुझे जीवन का रास्ता दिखाएगा, तेरे निकट आनंद की भरपूरी है, तेरे दाहिने हाथ में सुख सर्वदा बना रहता है।
Let's turn to the book of Psalms, chapter 17, and read verse 1 and 2.
आए भजन 17 उसके एक और दूसरे पद को पढ़ेंगे।
Hear a just cause, O Lord.
Attend to my cry. Give ear to my prayer, which is not from deceitful lips. Let the vindication come from your presence. Let your eyes look on the things that are upright.
हे यहोवा परमेश्वर, सच्चाई के वचन सुन, मेरी पुकार की ओर ध्यान दे, मेरी प्रार्थना की ओर जो निष्कपट मुँह से निकलती है कान लगा। मेरे मुकदमे का निर्णय तेरे सम्मुख हो, तेरी आँखें न्याय पर लगी रहें।
Is this what you wanted God to know for your urgent prayer today?
क्या आप चाहते हैं कि परमेश्वर आपके जीवन के विषय में जो प्रार्थना जो है उसमें ऐसा ही जाने?
Actually, if we cannot come up with the right words in our prayer and supplications to God, just pray through the scriptures of David.
वास्तविकता में अगर हम अपने जीवन की ज़रूरतों के लिए सही शब्दों में प्रार्थना नहीं करने पाए तो आप दाऊद के भजनों को पढ़ें।
In Psalms 84, verse 11 and 12, it says this
भजन चौरासी में उसकी ग्यारह और बारह पद में उस प्रकार कहते हैं,
For the Lord God is a sun and shield. The Lord will give grace and glory. No good thing will he withhold from those who walk uprightly. O Lord of hosts, blessed is the man who trusts in you.
क्योंकि यहोवा परमेश्वर सूर्य और ढाल है, यहोवा अनुग्रह करेगा और महिमा देगा, और जो लोग खरी चाल चलते हैं उनसे वह कोई अच्छा पदार्थ रख ना छोड़ेगा। हे सेनाओं की यहोवा, क्या ही धन्य वह मनुष्य है जो तुझ पर भरोसा रखता है।
David knew that for as long he was right with God, no evil power can overcome him.
Dawood अच्छे से जानते हैं अगर वो परमेश्वर के साथ सही रिश्ते में हो तो कोई भी दुष्ट की ताकत उनके विरोध में खड़ा नहीं हो सकता है।
David knew who God was for him.
Dawood जानते थे उनके लिए परमेश्वर कौन है।
Instead of listening to man, David chose to trust in God in all his ways.
मनुष्यों पे भरोसा रखने से बेहतर दाऊद ने चुन लिया कि परमेश्वर के हर वचन पर विश्वास करें।
Are you trusting in God today for all your problems?
क्या अपने सारे जीवन की समस्याओं के लिए परमेश्वर पर भरोसा रखते हैं?
Are you complaining and asking people to help you?
क्या आप शिकायतें कर रहे हैं और लोगों से मदद को मांग रहे हैं?
Why don't you go into a quiet place and seek the Lord God?
क्यों ना आप एक शांत स्थान में जाएँ और परमेश्वर को ढूंढें उनकी सलाह के लिए।
Seek for the counsel of God.
परमेश्वर की सलाह को ढूंढें।
Instead of trusting man, trust God what he can do for you.
मनुष्य पे भरोसा रखने से बदले आप परमेश्वर पर भरोसा रखिए कि वो कार्य जो आपके जीवन के लिए करना है।
I just want to talk about God's abiding presence.
और मैं आपसे परमेश्वर की जो उपस्थिति जो बना रहता है उसके विषय में बात करना चाहता हूँ।
Because when you are in His abiding presence, everything is possible.
जब आप उनके जो बने हुए उपस्थिति में बने रहेंगे तो आपके लिए सब बातें संभव है।
In the book of Psalms, chapter 84, verse 11, it says this
भजन चौरासी के ग्यारहवें पद में इस प्रकार कहते हैं,
No good thing will be withheld from them who walk uprightly.
जो परमेश्वर के साथ सीधे खरे मार्ग में चलते हैं उनके लिए कोई भी भले वस्तु जो है रोका नहीं जाता है।
God's presence within us is our richest treasure.
परमेश्वर की उपस्थिति हमारे अंदर वो ही सबसे बड़ी अमीरी वाली धन है
It is one that moth and rust cannot destroy,
और ये एक ऐसा है जिससे कोई ना मृत्यु ना कोई जंग उसमें लग सकता है।
nor thieves break through and steal.
कोई भी चोर उसे तोड़कर चुरा नहीं सकता है।
God's presence will become dearer to all of us when we relinquish our outer joys of this world.
संसार की बाहरी आनंदों को जब हम त्याग देंगे तब परमेश्वर की उपस्थिति हमारे लिए सीधा सीधा हो जाएगा।
Our inner joy is like a plant. When left unwatered, it fades away.
हमारे अंदर की आनंद इस प्रकार है, जब उसमें सूखा छोड़ दे बिना पानी का तो मुरझा जाता है।
Our inner joy is nurtured by our awareness of and gratitude for God's abiding presence in us.
हमारे अंदरूनी आत्मा तभी कुशल होगा जब हम परमेश्वर की बनी हुई उस उपस्थिति के आभारी होते हैं और वो उसमें हम बने रहते हैं।
God is giving us a direction.
परमेश्वर हमारे लिए एक मार्गदर्शन दे रहे हैं।
God is saying to all of us,
हम सबसे परमेश्वर कह रहे हैं,
do not distract yourselves by the fascination of this world.
संसार की मोहमाया में अपने आप में भटक ना जाएं।
They are but to perish. They are only temporary.
और वो तत्कालिक है और वो सिर्फ विनाश के लिए है।
I want to talk directly to the young adults who are watching this program right now.
मैं सीधे सीधे उन युवा लोगों के लिए बात करना चाहता हूं जो इस कार्यक्रम को देख रहे हैं।
You finish your degrees and now you have a good job.
आपने अपने स्नातक पा चुके हैं, अभी अपनी नौकरी में हैं।
And you put all your effort in desire of succeeding in the job.
संपूर्ण मेहनत उसमें लगाते हैं कि अपनी नौकरी में आप जयवंत होने पाएं।
And you are seeking the pleasures of this world
संसार की खुशियों को आप ढूंढ रहे हैं
because it gives you happiness.
क्योंकि वो आपको वो खुशियां देता है।
But God is saying to you right now,
मगर इस वक्त परमेश्वर आपसे कह रहे हैं,
that very thing, that very happiness that you are searching for,
और वो जो खुशियाँ जो आप ढूंढ रहे हैं,
it is only temporary.
ये सिर्फ एक अस्थाई है,
The real happiness that you're looking for is within you, and it's called joy of the Lord.
मगर वाकई की जो खुशियाँ आप ढूंढ रहे हैं वो आपके अंदर है, जिसे हम परमेश्वर का आनंद कहते हैं।
The joy of the Lord will take you through all the trials, and you will not see failure.
हर एक परीक्षाओं में परमेश्वर के आनंद आपको ले चलेगा, आप कभी हार को देखेंगे नहीं।
The joy of the Lord is our strength.
परमेश्वर के आनंद ही हमारी ताकत है।
God is saying to you today, you don't know your future.
परमेश्वर आपसे कह रहे हैं कि आप अपने भविष्य को नहीं जानते हैं।
If you continue in that direction,
अगर आप उस दिशा में आगे बढ़ते रहेंगे,
all the joy and happiness that you've been searching for will be cut off.
जो हर एक आनंद आप ढूंढ रहे हैं वो सब आपसे कट जाएगा, दूर हो जाएगा।
Again, I want to repeat.
फिर से मैं दोहराना चाहता हूं,
Do not distract yourselves by the fascination of this world.
संसार की उस मोहमाया में अपने आप में भटक ना जाएं।
They are but to perish and they are only temporary.
और वो सिर्फ विनाश के लिए है और वो अस्थाई है।
Even some of those destructions that are not evil in nature,
कई बार कुछ विनाश प्राकृतिक तरीके से देखने के लिए विनाशक नहीं निकलता है,
they are still of no benefit for our spirit.
तब भी वो हमारे आत्मा के लिए कोई लाभदायक नहीं है।
Can you think right now of some of those distractions that you are going through?
क्या आप जिन चीज़ों के द्वारा भटके जा रहे हैं उन चीज़ों को अब याद कर सकते हैं?
Yes, deep down inside us, we say we shouldn't do it.
हाँ, अपने दिल की गहराई में हम कहते हैं कि मुझे उसे नहीं करना चाहिए था,
But why do we do it?
मगर हम क्यों करते हैं?
Most of the time, we do it to please our friend.
बहुत से बार हम दूसरे मित्रों को खुश करने के लिए करते हैं,
But your friend can let you down.
मगर आपके दोस्त आपको हरा सकता है,
But God will never let you down.
मगर परमेश्वर आपको कभी छोड़ते नहीं हैं।
My dear brothers and sisters, God has a plan for you.
मेरे प्रिय भाइयों बहन, परमेश्वर आपके लिए एक योजना रखे हैं।
He's making it available to know what it is.
आप वो उपलब्ध रखे हैं ताकि हम जान सके क्या है।
But do you really want to know?
क्या आप वाकई में उसे जानना चाहते हैं?
If you want to know,
अगर आप उसे जानना चाहते हैं,
you gotta let go of the fascinations of this world
आपको संसार की उस मोहमाया को छोड़ देना चाहिए
and think what God wants for your life.
और वो चीज़ों को सोचें जो परमेश्वर चाहता आपके जीवन के बारे में।
It is the Word of God and the Spirit of God that feed the soul of a man.
और ये परमेश्वर का वचन है और परमेश्वर की आत्मा ही मनुष्य के प्राण को खिलाता है।
It is man's inner worship and outer witness that strengthens him in faith.
मनुष्य की अंदरूनी आराधनाएं और बाहरी गवाही ही उसके विश्वास में से मजबूत रखता है।
When was the last time you really spent time in worshiping God?
आपके जीवन में अंतिम बार कब था कि आप वाकई में परमेश्वर की आराधना में समय व्यतीत किए हैं?
To fail to worship is to become a perpetual disappointment in the heart of Christ.
और उसकी आराधना करने में छुक जाना वो परमेश्वर की चाहतों से संपूर्ण तरीके से वंचित हो जाना है।
It is to ignore the sacrifice Jesus did on Calvary.
कलवरी क्रूस में जो यीशु बलिदान दिए हैं उसे इनकार करने के बराबर है।
It is to live and die ungrateful for his mercy and love.
परमेश्वर के प्रेम और दया के प्रति आप एक बेवफाई की जिंदगी जीते हैं।
Worship is the only appropriate gift a sinful man can give to a holy God.
आराधना ही एकमात्र एक सही चीज है एक पापी व्यक्ति जो परमेश्वर के लिए दे सकता है।
My dear brothers and sisters, we have come to the end of this message.
मेरे प्रिय भाइयों बहनों, इस संदेश के अंत में आप पहुंचे हैं
And I pray that as you heard the word,
और मेरी प्रार्थना यह है कि जैसे आपने वचनों को सुने हैं
that it will touch your heart to do something about your life.
कि वो आपके हृदय को छूने पाएं और उनके लिए प्रभु के लिए अपने जीवन में कुछ ना कुछ कर सकें।
Rend your heart and return to God.
अपने हृदय को छीरें और परमेश्वर की ओर वापस आएं।
Stop looking for the fascinations of this world.
संसार की मोहमाया को ढूंढने में आप बंद कर दें।
I want to thank you for listening. God bless you all. In Jesus' name I pray.
सुनने के लिए आप सबको मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ। परमेश्वर आप सबको आशीष दें। यीशु के नाम में प्रार्थना मांगते हैं।